कि हलो एब्रीबरन वेलकम करती हूं आपका कंप्यूटर के टिटोरियल में और आज का टिटोरियल आपके लिए भी बहुत इंपोर्टेंट होगा जैसे कि मैं बता चुकी हूं कि एक्सल फाइल अगर आपने सेव करके रखी है कहीं पे तो एक्सल फाइल आप निकाले या फि से हेडिंग्स को रिवाइस करती हूं जी एस्टी के बारे में बताती हूं जी एस्टी क्या है तोड़ा सा जरूर आपको इसके बारे में बता दू तो पहले आप एक्सल खोलना है तो विंडो आर करके यह विंडो की प्रेस करके यहां लिखके इसके अलावा दो आप एक्स नेम राइट रोकर के सीवन में रेट और राइट रोकर के डीवन में डिसकाउंट कितना कितना देना है राइट रोकर के इवन में डिसकाउंट रेट राइट रोकर के एफ वन में यह नहीं राइट रोकर के इवन में तो लिख लिए डिसकाउंट रेट आप राइट रोकर के एफ वन में कॉइंटिटी कितने कितने अदद नहीं है राइट रोक ये रीट इसके नीचे लिए सीरियल नमबर आजाएंगे लिए फॉर य भीवन ये रेट आइटम ड़िटन नेव आइटम में आइटम्स नेम आजाएंगे यानि उन आइटम्स के रेट के आगे डिसकाउंट आ जाएगा इवन में जो हमने डिसकाउंट रेट निकाला है वो सब्सक्राइड निकाला था इक्वल सी टू सी टो माइनस के लगा इक्वल सी टू एक्वल सी टू माइनस लइफ पारें टो सलाज तो स्लैश 502 मूल्टिप्लाई डिटar टी टो क्याएंक को माइनस आउब पारेंट सी टू slash 100 multiply d2 इसी तरह c3 इसी तरह equal लगा के c3 minus left parent c3 divided by 100 multiply by d3 right parent control enter इसी तरह जो है हमने कह निकाला e4 में equal c4 minus left parent c4 divided by 100 multiply by d4 right parent control enter तो इसी तरह हम निकालेंगे c5 में कैसे की sorry e5 में कैसे निकालेंगे e5 e6 में सब जगा जैसे c5 है तो e5 है तो यहां पर लगाएंगे c5 e6 है तो c6 minus left parent और पर जो आपका है जैसे e6 है यह जो भी e5 है तो वहां पर c6 यह मतलब c5 divided by 100 multiply by d5 यह d6 जो भी है जो भी है आपका discount वह आप और राइट parent control एंटर यह हो जाएंगे discount rate f1 में quantity है तो f2 f3 45 में discount rate multiply by quantity यह आप निकाल लेंगे g2 g3 g4 g5 में क्योंकि एफ वन में हमने क्या लिखा था f2 में one है कोई item कोई two है कोई three है तो f column में तो वह जाएगा g1 में amount है तो g2 g3 g4 g5 g6 में सब quantity multiply by discount rate क्या quantity multiply by discount rate यह आप निकालेंगे equal लगाएंगे पहले और यानि equal equal d2 multiply by e2 control enter equal sorry equal e2 multiply by f2 control enter equal e3 multiply by f3 control enter equal e4 multiply by f4 control enter equal e5 multiply by f5 यह नि discount rate को quantity से multiply कर देंगे control enter कर देंगे अब आपका h1 में जीस्टी था है मैंने आप से कहा था s2 h3 मान लिजे मैंने 20% जीस्टी लगाया है ना किसी का 18 किसी का 20 किसी का तो अब मैं क्या करूंगी सब मैंने जीस्टी लिख लिख लिए एच वन में जीस्टी हेडिंग है h2 h3 h4 h5 सब में लिख लिख लिए अब मैं i1 में आऊंगी अब जहां पिये लिखा हूँ है total bill और i2 में निकालूंगी equal equal g2 plus left parent g2 divided by 100 multiply by h2 right parent ctrl enter इसी तरह क्या equal g3 plus equal g3 plus left parent g3 divided by 100 100 हो गया multiply by h3 right parent ctrl enter इसी तरह फिर हम आऊंगी i4 में और i4 में कैसे निकालूंगी equal g4 plus left parent g4 divided by 100 multiply by h4 right parent ctrl enter इस चीज़ की थोड़ी प्रक्टिस कीज़े कल और ज्यादा deeply में आपको gst और discount rate समझाओंगी क्या यह आई कॉलम में निकलना है टोटल बिल के नीचे सब ठीक है gst के नीचे gst heading के नीचे gst लिग दिया सबका और टोटल बिल के नीचे सबका बीचे कर गडल झांक ने